हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम अपना चैप्टर आगे कंटिन्यू रखते हैं। तो देखिए की और टर्म्स पोर्शन पढ़ेंगे इस चैप्टर का माइक्रो ऑर्गेनिज्म अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं? These are to small ठीक है? टू स्मॉल मतलब बहुत ज़्यादा छोटे and are not visible to the unaided eyes और जो नॉट विजिबल मतलब नहीं दिख सकते, हमको विजिबल नहीं हो सकते टू द अनएडेड आई मतलब अपनी नगन आँखों से नहीं दिख सकते हैं। They can live in all kinds of environment ranging from ice cold climate to hot spring. और ये क्या होते हैं? दे कैन लिव ये रह सकते हैं इन ऑल काइंड्स ऑफ़ मतलब ऑल मतलब सभी प्रकार के इन्वायरमेंट्स में रेंगिंग फ्रॉम आइस है ना? आइस कोल्ड में भी रह सकते हैं क्लाइमेट्स में हॉट स्प्रिंग में भी रह सकते हैं डेजर्ट रेगिस्तान में भी रह सकते हैं एंड मार्शल लैंड ठीक है? उसमें भी रह सकते हैं। तो ये ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं, वो किसी भी क्लाइमेट्स में इन्वायरमेंट में रह सकते हैं और ये बहुत छोटे होते हैं टू स्मॉल होते हैं और नॉट विजिबल होते हैं टू द अनएडेड आई ठीक है? नेक्स्ट देखिए algae algae are micro organism formally classified as plants जो एल्गी होती है, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होती है, वो क्ला क्लासीफाइड एज कहाँ से प्राप्त होती है हमें? किसी प्लांट के थ्रू प्राप्त होती है। अकरिंग इन फ्रेश और साल्ट वाटर और मॉइस्ट का ग्राउंड ठीक है? तो ये क्या है? कहाँ से कम, कहाँ पे होता है ये? फ्रेश और साल्ट वाटर में, ठीक है? और मोस्ट ग्राउंड ठीक है? मोस्ट मतलब नमी वाले इस जो प्लेस होगा ना ग्राउंड होगा, उसमें ये क्या करेंगे? वो ग्रो करेंगी, ठीक है? अब क्या, कब होती है एल्गी? आपने देखा होगा बरसात के टाइम पे जब नमी हो जाती है ना, मॉइस्ट हो जाती है हमारी जो मिट्टी तो उसमें क्या करेंगे? एल्गी ग्रो करेंगी, ठीक है? उस टाइम होती है। Virus these are quite sorry these are quite different ये काफ़ी अलग है फ्रॉम द माइक्रो ऑर्गेनिज्म ठीक है? वायरस होते हैं, वो काफ़ी अलग होते हैं किससे? माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। They reproduce only inside the host organism ये रिप्रोड्यूस होते हैं कब? इनसाइड मतलब अंदर की तरफ़ होट ऑर्गेनिज्म के। होट ऑर्गेनिज्म कौन होता है? जिसमें होट सॉरी होट नहीं होस्ट ऑर्गेनिज्म कौन होता है? जिसके रहकर ये लिव कर रहे हैं, ठीक है? जैसे कि मान लो कोई एनिमल में कोई वायरस है तो वायरस उसमें रहकर क्या कर रहा है? लिव कर रहा है ना तो वो वो, वो एनिमल क्या होगा? उसके लिए एक होस्ट ऑर्गेनिज्म हो गया। Which may be a bacteria ये, ये क्या हो सकते हैं? बैक्टीरिया भी हो सकते हैं प्लांट्स और एनिमल ठीक है? और प्लांट्स और एनिमल में हो सकते हैं। डिजीज डिजीज मतलब बीमारी लाइक एड्स एड्स होती है ना polio chicken pox influenza and most cause Most cough are cause by virus, ठीक है। तो डिजीज जो बीमारी होती है एड्स की, पोलियो की, चिकन पॉक्स, इन्फ्लुएंजा जिसको फ्लू बोलते हैं, और मोस्ट कफ जो कफ होते हैं ना अपने, जो किसको बोलते हैं, जुकाम होना जिसको, ठीक है, स्ट्रिंजिंग, और जो खांसी होती है नॉर्मल, कोज बाय वायरस, किसके थ्रू होते हैं, वायरस के थ्रू होते हैं। एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक क्या होती है? Antibiotic are medicine and drug that kill और stop the growth of the disease causing micro organism, ठीक है। एंटीबायोटिक क्या होती है? ये एक ऐसी मेडिसिन होती है, मेडिसिन होती है और ड्रग होती है जो कब, जो क्या करती है, किल कर देगी और स्टॉप कर देगी किसकी ग्रोथ को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को हमारी बॉडी के अंदर, और ये जो हमारे डिजीज़ का कारण हो गया वो क्या हो गया, एंटीबायोटिक। अब देखो कम कम हो रहा है, कौन सी चिकन पॉक्स है, तो चिकन पॉक्स की क्या करेंगे हम, एंटीबॉडी लेंगे, ठीक है। जो मेडिसिन होती है ना उसको क्या बोलेंगे, एंटीबॉडी बोलेंगे, क्योंकि वो क्या करेगी, चिकन पॉक्स के वायरस को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा उसको क्या करेगी, किल कर देगी। Bacteria, these are the micro organism that produce in humans disease like thyroid and tuberculosis, ठीक है। बैक्टीरिया क्या होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो प्रोड्यूस करती है ह्यूमंस में, इंसानों में डिजीज, बीमारियाँ लाइक थायरोइड्स की, थायरोइड्स की बीमारी होती है ना, गले में होती है थायरोइड्स की, बैक्टीरिया के थ्रू होती है। एंड ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस की बीमारी भी किसके थ्रू होती है, बैक्टीरिया के थ्रू। ट्यूबरक्लोसिस किसको बोलते हैं, टीबी को बोलते हैं, ठीक है, टीबी की बीमारी हो जाती है जो। एंटीबायोटिक, सॉरी एंटीबॉडीज, एंटीबॉडी क्या होती है, antibodies are Y shape proteins, ठीक है, कैसे होते हैं, वाई शेप के प्रोटीन होंगे that are produce by the immune system. वो क्या जब प्रोड्यूस होंगे, जब हमारे इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम क्या होता है, हमारी बॉडी का प्रतिरक्षा तंत्र होता है। प्रतिरक्षा तंत्र क्या होता है, अब हमारी जो बॉडी होती है ना उसमें क्या होता है, बहुत सारी एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, नहीं तो हमको, हम जैसे डेली लाइफ में इतने सारे वायरस बैक्टीरिया से हम रहते हैं कि घिरे हुए रहते हैं कि हमको इतनी बीमारियाँ हो जाती है। अगर हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी नहीं होगी, इम्यूनिटी सिस्टम नहीं होगा, तो हमको डेली बीमारी रहेगी कोई ना कोई। अब इम्यूनिटी सिस्टम क्या करता है, जो बॉडी में वायरस होता है कोई हमारे वाटर के थ्रू या फूड के थ्रू हमारी बॉडी के अंदर चला जाता है, तो उसको क्या कर देती है, उस, उससे लड़ती है, ठीक है, उसको डिस्ट्रॉय कर देगी। देखिए, in our body fight the invaded the protect the body from disease. तो ये क्या करेगी, बॉडी को फाइट करेगी और उसको प्रोटेक्ट करेगी किससे, डिजीज से, बीमारी से, ठीक है। इम्यूनिटी एक होती है हमारी बॉडी की एक आर्मी होती है, ठीक है, उसको आर्मी बोलते हैं, जो क्या करती है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करती है किससे, एनिमी। एनिमी कौन सा एनिमी होगी, हमारे डिजीज कोजिंग वायरस होंगे, वो क्या होंगे, हमारी बॉडी के लिए एनिमी होंगे, तो उनसे क्या करेगी, प्रोटेक्ट करेगी। प्रोटोजोआ, They are micro organism they can that can cause serious disease like dysentery and malaria. जो प्रोटोजो होंगे वो क्या होंगे? माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे जो करेंगे सीरियस डिजीज करेंगे लाइक डेंसिटिया और मलेरिया टाइप की, ठीक है। प्रोटोजोआ मलेरिया होता है ना, मलेरिया क्या कौन सा कर रहा था? मादा एनाफिलस होती थी, वो कर रही थी ना मलेरिया को, एक मॉस्किटो थी, वो क्या करती मलेरिया कोजिंग प्रोटोजोआ हमारी बॉडी में दे रही थी। Fermentation, the process of conversion of sugar into alcohol is known as fermentation. जो प्रोसेस होगी किसकी? शुगर की इनटू अल्कोहल की कन्वर्शन, मतलब शुगर और अल्कोहल की जो प्रोसेस होगी वो क्या कहलाएगी? फर्मेंटेशन। राइजोबियम, राइजोबियम क्या थे? These are a type of bacterium bacteria commonly called a biological nitrogen fix, ठीक है, क्या थे? नाइट्रोजन फिक्स बोलते थे ना, biological fix, biological nitrogen fixer बोलते हैं, जिसको फार्मर का फ्रेंड्स भी बोला जाता है। ये क्या करता है? नाइट्रोजन को फिक्स करता है किसमें? सॉइल में। तो rhizobium bacteria, rhizobium lives in the root nodules of leguminosae plants to fix nitrogen through a symbiotic relationship, ठीक है, ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप निभाता है और कहाँ रहता है? प्लांट्स के रूट में रहता है और किसमें रहता है? लेग्यूमिनेसी प्लांट्स में। लेग्यूमिनेसी प्लांट्स में कौन कौन आएंगे? पल्सेज होंगी, दालें होती हैं जो हमारी, और पीर्स जो हमारा जो मटर मटर होता है वो किसमें आएगा? लेग्यूमिनेसी प्लांट्स में। पैथोजन, पैथोजन क्या होते हैं? Disease causing organism are called pathogen, ठीक है। पैथोजन क्या होते हैं? डिजीज कोजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, जो डिजीज को बीमारी करते हैं हमारी बॉडी में, वो क्या करेंगे? पैथोजन। अब ये वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ये सारे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए जो हमारी बॉडी में डिजीज करेंगे वो सारे क्या कहलाएंगे? पैथोजन्स कहलाएंगे। इसको कंबाइंड रूप से पैथोजन बोला जाता है, जिसमें कुछ भी आ सकता है जो हमारी बॉडी में डिजीज कर सकता है, या तो वायरस हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, या प्रोटोजोआ हो सकता है। तो आगे देखिए कम्युनिकेबल डिजीज, ठीक है। कम्युनिकेबल डिजीज कौन सी बताई थी? कम्युनिकेबल मतलब कोई सी ऐसी डिजीज जो क्या होती है हमको नॉर्मल किसी के कम्युनिकेबल मतलब को, जिसी कोई किसी अदर पर्सन के थ्रू लग जाती है, ठीक है, तो कम्युनिटी के थ्रू लगती है। जैसे एक कम्युनिटी में ग्रुप में रह रहे हैं लोग, तो उस, उन सब में एक डिजीज हो जाना, तो वो कौन सी डिजीज होगी? कम्युनिकेबल डिजीज होगी, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल एक मैंने आपको बताया था, ये कोविड नाइन्टीन डिजीज होती है हमारी, जो कोरोना वायरस के थ्रू होती है, वो भी क्या है? कम्युनिकेबल डिजीज होती है। इसलिए तो कहते हैं कि आप वो सोशल डिस्टेंसिंग, मतलब इसलिए कि आप दूसरों से कम मिलिए, क्योंकि ये क्या है? कम्युनिकेबल डिजीज है। तो देखिए microbial disease that can separate for infected person to the healthy person through air, water, food and physical contact are called communicable disease. इसमें कौन सा होगा? Cholera, common cold, chicken pox, Tuberculosis are some such a disease ठीक है, ये ऐसी ऐसी डिजीज है जो क्या होती है कम्युनिकेबल डिजीज होती है, जो हमें को किसी एक इन्फेक्टेड पर्सन से एक हेल्दी पर्सन में आसानी से पहुँच सकती है, पानी के थ्रू, फूड के थ्रू, फिजिकल कॉन्टैक्ट मतलब टच कर दिया उसको या उसका है ना, तो उसके थ्रू पहुँच सकती है, ठीक है। माइक्रोब्स, माइक्रोब्स क्या होते हैं, micro organism are also called microbes. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या कहलाते हैं, माइक्रोब्स कहलाएँगे। कैरीज, कैरीज क्या होती है, some living beings that carry the micro organism to separate disease called carriers, ठीक है। जो कुछ लिविंग बींग्स होगी, चीज़ होती है ऐसी जो कैरी करके रखती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को और क्या करेगी, अलग करती है डिजीज से, वो क्या कहलाती है, carriers. For example when fly sat in the on garbage and animal excreted pathogens stick to the their body which are transfer with the sit on to the food, ठीक है। जैसे अपनी जो हाउस फ्लाई होती है, घरेलू जो मक्खी होती है नॉर्मल जो हमको घर में रहती है, वो क्या करती है, ये वो कहाँ बैठेगी, अपनी गंदगी जगह पे बैठेगी, गार्बेज में है ना, किसी के फिकल्स में बैठेगी है ना, या कोई डेथ डेड बॉडी पे बैठ जाएगी किसी की, जैसे कि एनिमल्स की हो गया ना, तो उस पर बैठ के आएगी, तो उसके अंदर उसके जो पैर्स में क्या लग जाएँगे, वो पैथोजन लग जाएँगे जो गार्बेज में होंगे वो, या फिर फीकल्स में होंगे, तो उसके बाद उस, उसके चिपक जाएँगे वो, और वो आके कहाँ बैठ जाएगी, हमारे फूड में बैठ जाएगी, है ना। तो फूड के थ्रू वो फूड में हम क्या करेंगे, उसको ले लेंगे, इनटेक कर लेंगे, फूड को ईट कर लेंगे, ठीक है। तो वो फूड के थ्रू क्या होगी, वो डिजीज़ हमारे कहाँ हो जाएगी, हमारी बॉडी के अंदर हो जाएगी, ठीक है। ये, ये चीज़ ये क्या कहलाते हैं, कैरियर्स कहलाते हैं, जो डिजीज़ को लेके आते हैं बहुत सारे। तो vaccine, the vaccine are nothing but the introduce of death of weakens weakness microbes in the healthy body. Vaccine की जो उसको क्या कहलाता है, इंट्रोड्यूस क्या, मतलब इसको कुछ नहीं कहा जाता, आर नथिंग, आर नथिंग कुछ नहीं होती, but the introduction of death of weakness microbes in the healthy body. और ये क्या करती है, इसको इंट्रोडक्शन, इसका इंट्रोडक्शन कैसे दिया जाएगा, ये जो डेड और वीकनेस, मतलब कोई मरे हुए और कोई ऐसे कमजोर जो माइक्रोब्स होंगे इन ए हेल्दी बॉडी, जो क्या कर देगी उसको, उसको मार देगी, किसको, माइक्रोब्स को, ठीक है। किसमें, एक हेल्दी बॉडी में माइक्रोब्स को डेड कर देगी या तो उसको वीक कर देगी, ठीक है। इसको कहते हैं वैक्सीन। अब अगर मुझे किसी चीज़ की बीमारी लग गई है तो मुझको उस, उसके वायरस माइक्रो ऑर्गेनिज्म मेरी बॉडी के अंदर, अब मेरे को वैक्सीन दी जाएगी, इंजेक्शन दिया जाएगा, कुछ टैबलेट दी जाएगी ना, तो क्या करेगी वो वैक्सीन, उसको क्या करेगी, जो, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको तो मार देगी, किल कर देगी, उससे लड़ने के लिए तो आ रही है हमारी बॉडी के अंदर, या तो फिर उसको वीक कर देगी, वीक इतना वीक कर देगी कि वो हमारी बॉडी में कुछ अदर एक्टिविटी नहीं कर पाएगा, ठीक है। Body fights and kills them by production, by producing suitable antibodies. Body होती है फाइट करती है और किल करती है और सूटेबल एंटीबॉडीज, एंटीबॉडी क्या करे, वैक्सीन के थ्रू हमको क्या दी जाएगी, एंटीबॉडी दी जाएगी, किसके लड़ने के लिए, उस पैथोजन से लड़ने के लिए।
This antibody remain in the body are and we and protects from the disease causing microorganism. वो एंटीबॉडी क्या करेगी, हमको प्रोटेक्ट करेगी उस डिजीज कोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, ठीक है। तो आगे का चैप्टर हम कल कंटिन्यू रखेंगे, आज के लिए सिर्फ इतना ही।